Welcome to the series of midterm exams preparation. ये मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो है। कंप्लीट सीरीज़ इस चैनल के ऊपर अपलोड की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको MGT301 की थीम नंबर 3 के मेन पॉइंट्स करवाए जा रहे हैं मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के हिसाब से। तो शुरू करते हैं आज के इस ट्यूटोरियल को। सो थीम नंबर 3 का टाइटल है organisation and marketing strategy. So सबसे पहले मार्केटिंग जो है इसके बारे में कि मार्केटिंग जो है वो किसके बारे में, सर्विंग कस्टमर प्रॉफिटेबली, यानी कि कस्टमर को सर्व भी किया जाए, प्रॉफिट भी अर्न किया जाए, उनकी जो नीड और वांट है उसको पूरा किया जाए और प्रॉफिट अर्न किया जाए। सो मार्केटिंग जो है वो सराउंडेड है ऐसे एनवायरनमेंट से जिसके अंदर एक्टर्स, फैक्टर्स, फोर्सेस हैं जो कि अफेक्ट करते हैं मार्केटिंग को या तो पॉजिटिवली या नेगेटिवली। सो जो पार्ट है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के उसके अंदर एनवायरमेंटल एनालिसिस है, इंटरनल एनालिसिस है, विजन, मिशन और ऑब्जेक्टिव भी इसमें आ जाते हैं। इंटरनल एनालिसिस जो है वो प्रोसेस होता है स्टडी करने का एक्टर, फैक्टर, प्रोसेस जो कि इनसाइड होते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, ताकि मैप दिया जाए स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को। पोर्टफोलियो का मतलब होता है बास्केट ऑफ प्रोडक्ट और सर्विसेज जिनको ऑफर किया जाता है। सो पोर्टफोलियो एनालिसिस जो है वो मेजर एक्टिविटी होती है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में, जहाँ पर मैनेजमेंट इवेल्युएट करती है प्रोडक्ट्स और बिजनेसेस जो कि मिलकर ऑर्गेनाइजेशन को बनाते हैं। सो रिजल्ट जो होता है इंटरनल एनालिसिस का वो है स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस। सो विजन जो है हमें देता है लॉन्ग टर्म डायरेक्शन, जो कि हम चाहते हैं कि अच्छी हो लॉन्ग टर्म में। मिशन जो होता है ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस होता है जो वो अकम्प्लिश करना चाहती है लार्जर एनवायरनमेंट में। और बिजनेस पोर्टफोलियो की बात करें, ये कलेक्शन होता है बिजनेसेस का, प्रोडक्ट का जो कि बनाते हैं कंपनी। फॉर एग्जांपल एक कंपनी जो है वो बना रही है हाउस होल्ड आइटम जैसे कि hand soap, detergent, tea whitener और दूसरी चीज़ें भी। स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट की अगर हम बात करते हैं, सो ये जो है वो एक यूनिट होता है कंपनी का जिसका सेपरेट मिशन और ऑब्जेक्टिव होते हैं जिनको प्लान किया जा सकता है सेपरेटली जो दूसरी कंपनी के बिजनेसेस से। बीसीजी मैट्रिक्स की बात करें, बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप का मैट्रिक्स है, ये एक टूल है पोर्टफोलियो एनालिसिस के लिए, इसको किया जाता है स्केल के ऊपर। दो तरह के स्केल होते हैं, रिलेटिव मार्केट शेयर और मार्केट ग्रोथ रेट का। और चार चीज़ें होती हैं, चार कैटेगरीज में हम प्रोडक्ट को डिवाइड कर सकते हैं। पहली स्टार जिसका हाई ग्रोथ रेट भी और हाई मार्केट शेयर भी दोनों ही हाई है, जबकि क्वेश्चन मार्क में ग्रोथ रेट तो हाई है लेकिन मार्केट शेयर उसका लो होता है। कैश काउ के अंदर ग्रोथ रेट लो है लेकिन मार्केट शेयर उसका जो है वो बहुत हाई होता है, तो इससे काफ़ी कैश जनरेट हो रहा होता है, काफ़ी प्रॉफिट इससे जनरेट हो रहा होता है। और डॉग की कैटेगरी में जो प्रोडक्ट जाती है उसके अंदर लो ग्रोथ रेट और लो मार्केट शेयर दोनों ही आ जाते हैं। सो, इसके अलावा प्रोडक्ट और मार्केट एक्सपेंशन भी है, प्रोडक्ट और मार्केट एक्सपेंशन ग्रीड। अब ये जो है एक ऐसा टूल है आइडेंटिफाई करने के लिए कंपनी की जो ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ है, जिसमें चार स्ट्रेटजीज आ जाती है, market penetration, market development, product development या फिर डाइवर्सिफिकेशन। मार्केट पेनिट्रेशन में एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट एग्जिस्टिंग मार्केट में ही होती है और उसकी सेल को बढ़ाया जाता है, इसके अंदर ज़्यादा प्रमोशन जो है उसको किया जाता है। जबकि प्रोडक्ट डेवलपमेंट के अंदर एग्जिस्टिंग मार्केट में नई प्रोडक्ट को लेकर आते हैं और इसके अलावा मार्केट डेवलपमेंट में एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को न्यू मार्केट में लेकर आते हैं, सेम प्रोडक्ट लेकिन न्यू ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर। डाइवर्सिफिकेशन में न्यू प्रोडक्ट को न्यू मार्केट के अंदर लेकर आ जाते हैं। सो वैल्यू चेन की बात करें, एक सीरीज ऑफ डिपार्टमेंट है जो कि करते हैं वैल्यू क्रिएटिंग एक्टिविटीज़ के डिज़ाइन करें, प्रोड्यूस करें, मार्केट करें, डिलीवर करें, सपोर्ट करें एक फर्म की प्रोडक्ट को। वैल्यू डिलीवरी नेटवर्क जो बना होता है कंपनी का, कंपनी से, सप्लायर से, डिस्ट्रीब्यूटर, अल्टीमेटली कस्टमर जो कि पार्टनर होते हैं एक दूसरे के साथ इंप्रूव करने के लिए परफॉर्मेंस इंटायर सिस्टम की। मार्केट सेगमेंटेशन की बात करें, डिवीजन होता है मार्केट का डिस्टिंक्ट ग्रुप ऑफ बायर के अंदर जिनकी डिस्टिंक्ट नीड्स होती हैं, करेक्टरिस्टिक्स या बिहेवियर, और जो कि रिक्वायर कर सकते हैं सेपरेट प्रोडक्ट्स और या फिर मार्केटिंग मिक्स। सेगमेंटेशन होती है जो की जाती है बेसिस ऑफ जेंडर की बेस के ऊपर भी की जा सकती है, मेल या फीमेल। इसके अलावा लोकेशन की बेस के ऊपर, किसी सिटी की बेस के ऊपर या रीजन की बेस के ऊपर, इसके अलावा एज की बेस के ऊपर भी वो कर सकते हैं। सो मार्केट टारगेटिंग की जाती है, प्रोसेस होता है इवेल्युएट करने का हर मार्केट के सेगमेंट की जो अट्रैक्टिवनेस है कि उस सेगमेंट के लिए क्या चीज़ अट्रैक्टिव है और सिलेक्ट करना एक या ज़्यादा सेगमेंट ताकि उसमें इंटर हो सकें। पोजीशनिंग की बात करें सो इससे क्या होता है कि अरेंज किया, किया जाता है प्रोडक्ट के लिए कि ऑक्यूपाई करें क्लियर, डिस्टिंक्टिव और डिज़ायरेबल प्लेस जो है कॉम्पिटिंग प्रोडक्ट के मुकाबले में टारगेट कंज्यूमर्स के माइंड के अंदर। मार्केटिंग मिक्स की बात करें, सेट है कंट्रोलेबल टैक्टिकल मार्केटिंग टूल्स का, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन का, जो कि फर्म जो है ब्लेंड करती है प्रोड्यूस करने के लिए रिस्पॉन्स जो कि वो चाहती है टारगेट मार्केट के अंदर। Now the SWOT analysis. अब स्वॉट एनालिसिस में चार चीज़ें होती हैं, strength, weakness, opportunities and threat. So strength जो है वो इंटरनल कैपेबिलिटीज़ होती हैं जो कि हेल्प करती है कंपनी को रीच करने में उसके ऑब्जेक्टिव्स। वीकनेसेस भी इंटरनल होती हैं लेकिन ये लिमिटेशंस होती हैं। स्ट्रेंथ वीकनेस दोनों इंटरनल है। स्ट्रेंथ जो है वो इंटरनल कैपेबिलिटीज़ है, उसकी काबिलियत है, प्लस पॉइंट हम कह सकते हैं, जबकि वीकनेस इंटरनल लिमिटेशंस है, नेगेटिव पॉइंट हम कह सकते हैं जो कि इंटरफेयर कर सकता है कंपनी को एक अचीव करने में उसका ऑब्जेक्टिव। अपॉर्चुनिटीज से मुराद एक्सटर्नल फैक्टर ऐसे होते हैं जो कि एक्सप्लॉइट करते हैं उसके एडवांटेज कंपनी के, और थ्रेट आते हैं। थ्रेट जो है ज़ाहिर बात है उससे बचना होता है, और करंट और इमर्जिंग एक्सटर्नल फैक्टर जो कि चैलेंज कर सकते हैं कंपनी की परफॉर्मेंस को। तो ये थी आज की वीडियो। आपको इस बारे में कोई क्वेश्चन है, खासतौर पर इसमें कोई मिस्टेक दिखाई दे, ज़रूर हाईलाइट कीजिए। और इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए और मिड टर्म और फाइनल टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। Thanks for watching this video and best of luck for your exam.